हेलो दोस्तों, welcome back to Raj technology YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं आपको मिनीमाता महतारी जतन योजना ऑनलाइन apply कैसे करना है पूरा लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा आपको। पहले इस योजना को भगिनी प्रसूति योजना के नाम से भी जाना जाता था, लेकिन अब इसका नाम बदलकर मिनीमाता महतारी जतन योजना नाम रख दिया गया है। इस पर मैंने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना रखा है, अगर आप चाहते हैं तो उसे जाकर देख सकते हैं, मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। तो चलिए आज मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताता हूं कि कैसे ऑनलाइन apply करना है।
महतारी जतन योजना में ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको ये वाली जो वेबसाइट है C G labour dot N I C dot in, इस वेबसाइट पे जाना होगा। उसके बाद अगर आपका रजिस्ट्रेशन भवन एवं अन्य सन्निर्माण में है तो आपको यहाँ पे जो कर्सर है उसको यहाँ पे पॉइंट करना है माउस को, ठीक है। उसके बाद यहाँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं योजना और ये सारा डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं आवेदन करे बटन पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा पढ़ लेना है, जो भी इंफॉर्मेशन है वो पढ़ ले। उसके बाद यहाँ पे जिला का चयन करना है। जिला मेरा रायपुर है तो रायपुर सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे मुझे डालना होगा पंजीयन का क्रमांक। तो दोस्तों अब आपको बता दूं कि ये पंजीयन क्रमांक क्या होता है। तो आपका जो मजदूर कार्ड है उसमें ऊपर में ही सीरियल नंबर एक में लिखा है पंजीयन क्रमांक, तो यही आपका पंजीयन क्रमांक है। इसको आपको वहां पे एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे सेंड ओटीपी बटन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उसको एंटर करना है। उसके बाद आगे का प्रोसेस स्टार्ट होगा। ये मेरे मोबाइल पे ओटीपी आ गया, इसको मैं डाल देता हूँ five four zero eight eight five. Verify OTP button पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको योजना देखे देखने को मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आप जिस भी योजना के लिए फॉर्म डाल रहे हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे मिनीमाता महतारी जतन योजना के लिए डाल रहा हूँ, तो इसको सिलेक्ट कर देना है और लाभ देवे बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सात प्रकार के डॉक्यूमेंट्स की हमें ज़रूरत पड़ेगी। देख सकते हैं अच्छे से यहाँ पे क्या क्या है। स्वयं द्वारा जारी प्रमाण पत्र या ए एन एम द्वारा जो जच्चा बच्चा कार्ड होता है वो देना है, बैंक की पासबुक देना है जिसके नाम पे जो ये जो कार्ड बना हुआ है मजदूर कार्ड उन, उनका, और एक देना है जन्म प्रमाण पत्र बच्चे का, पंजीयन प्रमाण पत्र जो आपका लेबर कार्ड है उसी की कॉपी, स्व घोषणा प्रमाण पत्र, इसका एक फॉर्मेट है वो मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आधार कार्ड आपका लगेगा और नियोजक द्वारा सत्यापित प्रमाण पत्र लगेगा, इसका भी फॉर्मेट मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप जब भी वीडियो देखते हैं डिस्क्रिप्शन में एक बार जरूर देख लीजिएगा, वहाँ पे मैं कुछ कुछ और इन्फॉर्मेशन दे के रखता हूँ अगर कुछ डाउनलोड्स का रहता है तो। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा इन्फॉर्मेशन आ गया, हमें बस एक बार चेक करना है।
इसको अपडेट नहीं किया जा सकता। अकाउंट नंबर, आधार कार्ड, ये सब कुछ भी जो है, जो फर्स्ट टाइम आप दिए रहते हैं वही इन्फॉर्मेशन रहता है, उसको चेंज नहीं करना होता है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, जानकारी कहाँ से प्राप्त हुई। तो जानकारी आपको जहाँ से भी प्राप्त हुई हो वो लिख दें। मैं यहाँ पे श्रम मित्र द्वारा डाल देता हूँ। तो यहाँ पे प्रस्तावित प्रसूति का दिनांक जो है वो डालना रहता है, तो मैं डाल देता हूँ। यहाँ से पिक कर लेना है आपको डेट, अस्पताल का नाम देना है। यहाँ पे मैं डाल देता हूँ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल रायपुर, ठीक है। उसके बाद बच्चों की संख्या, सेकंड बच्चे हैं हमारे यहाँ। जन्म के बाद आपको करना है। पहले क्या होता था, जन्म के पहले कुछ पैसे मिलते थे, जन्म के बाद कुछ पैसे मिलते थे। अब जन्म के बाद ही पूरे पैसे मिलने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जन्म के बाद ही आपको डालना रहता है फॉर्म, वो भी तीन महीने के अंदर, ठीक है। अब हमारा फॉर्म पूरी तरह से कंप्लीट है, बस इसमें जो जो डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड करने हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है आपका जो फाइल है वो pdf हो, पीएनजी हो या जेपीजी हो, होना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा कोई दूसरा होगा, जीप वगैरह होगा, तो वो सब जो है अपलोड नहीं होने वाला यहाँ पे। और उसका साइज एक एम बी तक होना चाहिए, आपको कंप्रेस कर लेना उस हिसाब से इमेज, ये ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले हमें रजिस्ट्रेशन कार्ड का सिलेक्शन करना है। यहाँ से मैंने सारे डॉक्यूमेंट्स डेस्कटॉप में एक फोल्डर बना के अलग से रख दिया है, तो उसको मैं पिक कर लेता हूँ। तो मेरा जो रजिस्ट्रेशन कार्ड है, मतलब सीजी लेबर का जो कार्ड है वो है ये वाला, ठीक है। आप एकदम डॉक्यूमेंट्स सही से अपलोड करें, जिसका जो है उसी में इधर उधर हो गया तो वो रिजेक्ट हो जाएगा या जो है आपका अपूर्ण में आ जाएगा, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद मितानिन डॉक्टर द्वारा ये जो जच्चा बच्चा कार्ड है उसका सिलेक्शन हमें यहाँ पे करना है। तो जच्चा बच्चा कार्ड मेरा ये वाला है, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब उसके बाद तीसरा है आधार कार्ड। तो आधार कार्ड मैं कर लेता हूँ, ये मैंने नाम लिख के रख दिया था आधार कार्ड। सब मेरा फाइल जो है वन एम बी के अंडर है। जन्म सर्टिफिकेट, तो ये मेरा जन्म सर्टिफिकेट हो गया। स्वघोषणा पत्र, स्वघोषणा पत्र माई घोषणा पत्र नाम से रखा था। बैंक पासबुक, तो ये मेरा बैंक पासबुक भी हो गया। और ये नियोजक द्वारा सत्यापित प्रमाण पत्र, इसका फॉर्मेट मैं आपको दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। ठीक है, ये मैंने सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं योजना की राशि ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। अब देखिए इसमें मैंने सीजी लेबर कार्ड डाला है, जच्चा बच्चा कार्ड डाला है, आधार कार्ड डाला है, जन्म प्रमाण पत्र डाला है, घोषणा प्रमाण पत्र डाला है, बैंक पासबुक डाला है, नियोजक द्वारा सत्यापित प्रमाण पत्र डाल दिया है और मेरा साइज सभी का एक एम बी से कम है। बस उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डाल देना है। अब यहाँ पे श्रम मित्र क्रमांक डालना होगा क्योंकि मेरे पास तो है नहीं।
तो मैं ये जो ऑप्शन डाला था इसको थोड़ा चेंज कर देता हूँ और इसको मैं कर देता हूँ सोशल मीडिया द्वारा, ठीक है। अब मुझे ये डालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो मैंने सारा चीज़ें फिलअप कर दिए, तो यहाँ पे सुरक्षित करें बटन पे क्लिक करता हूँ। तो सारा चीज़ें फिलअप करने के बाद आपको सुरक्षित करें बटन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन आएगा, ये इन्फॉर्मेशन आपको एक बार चेक कर लेना है। अगर आप सहमत है कि ये सही है तो यहाँ पे ओके बटन को क्लिक कर देना है। यहाँ पे थोड़ा अपलोड होने में टाइम लगेगा क्योंकि सात फाइल है और सात फाइलों का जो साइज है लगभग वन एम बी के करीब है, तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको फिर से एक बार आपका जो डॉक्यूमेंट्स है, आपका नाम है, वो सारा चीज़ें सही है कि नहीं, आप इसको एक बार फिर से यहाँ पे देख सकते हैं। और आप बदलना चाहें तो यहाँ पे बदले का ऑप्शन भी आ गया है, तो यहाँ पे निरस्त करें और सुरक्षित करें, दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आपको फिर से एक बार वेरीफाई कर लेना है, या आप यहाँ पे Download करें बटन में क्लिक करेंगे तो एक कंप्रेस फाइल आप Download कर सकते हैं। जितना भी डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किया है वो आपके सामने Download होके आ जाएगा। इसको एक्सट्रैक्ट करके आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको मैं क्लोज करता हूँ अभी और सुरक्षित करें बटन पे क्लिक करता हूँ। तो ये मेरा आवेदन जो है सक्सेसफुली जो है सबमिट हो गया है और ये मेरा आवेदन क्रमांक है, ये आवेदन दिनांक है। इसकी एक प्रिंट आप जरूर रख लें, ये आपको भविष्य में ज़रूरत पड़ सकती है जब आपको कभी स्टेटस चेक करना है तो, ठीक है। तो इस तरह से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपको कोई और डाउट हो तो कमेंट्स करें, मैं आपके कमेंट्स का रिप्लाई ज़रूर करूंगा।
दोस्तों, मैं गवर्नमेंट योजनाओं पे बहुत कम ही वीडियो बनाता हूँ, लेकिन बहुत सारे कमेंट्स आए थे, इसलिए मुझे आज ये वीडियो बनाना पड़ा। बहुत मेहनत लगता है गवर्नमेंट की योजनाओं पे वीडियो बनाने में, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, फिर पूरा फॉर्म फिलअप करना, फिर उसको हाइड करना, ये इसमें बहुत टाइम लग जाता है, पूरा एक दिन का टाइम लग जाता है। सो प्लीज़ अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मुझे सपोर्ट करो, मैं आपके लिए इसी तरह के वीडियोस लाते रहूँगा।